हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आप लोगों को इस टाइब का डिजाइनर बंदा बनाना बताऊंगी तो चलि फ्रेंड्स शुरू करते हैं इसे बनाना किस तरह से यह बनता है यह ओल है इस टाइब का इसे हमें इस दूल को डबल कर लेना है डबल करने के बाद हमें एक इस तरह से यह एक फंदा बन गया हमें क्या करना है इस तरह से हमें फंदे डालना है यह दो फंदा हो गया यह तीन फंदा हो गया और अब यह इस तरह से केट हुए चार फंदा हो गया इस चार फंदे को हमें क्या करना है यह दागा डबल वाला धागा इधर रखेंगे और यह सिंगल धागा से बुनेंगे तो यह पहले फंदे को बुने इस तरह से यह एक और यह दो और इस तरह से इधर पलट देंगे तो यहां पर एक फंदा हो गया फिर एक फंदे को बुनेंगे तिसरे फंदे को बुने और इसे भी इस तरह से पलट दिये और यह जो फंदा है इसे हमें बुनना नहीं है इधर इस काटे पर चढ़ा लेंगे फिर हमें क्या करना है फ्रेंट्स फिर हमें चार फंदे लेने है तो देखिए फिर इसी तरह से यह जो डबल वाला उल है इधर हमारे हाथ में इस तरह से रहेगा और यह सिंगर लूल से पंदे को डालेंगे एक पंदा यह दूसरा यह तीसरा पंदा और यह चौता पंदा तो चार फंदे को फिर हमें क्या करना है यह डबल वाला धागा इधर साइड रहेगा और जो सिंगल धागा है उससे हम बूनेंगे फिर उससे तरह करेंगे पहले फंदे को बूने दूसरे को भी बून लेंगे और फिर इससे पलट देंगे फिर एक फंदे को बूने तिसरा फंदा यह है तिसरे फंदे को बूने फिर इससे पलट देंगे और इस पंदे को में नहीं बूनना है यह फंदा इधर चड़ा दिये तो यह डबल डबल दो दो का यह इस तरह से यह बनता है डिजाइनर लेश टाइप का यह दिखता है इससे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं यह बॉर्डर काफी अच्छा लगता है बनने पर यह फंदा फिर उसी तरह से चार फंदे एक दो तीन और यह चौथा फिर इधर डबल बाल जो धागा है इधर कर लेंगे और सिंगल धागा से फिर बुनेंगे सिंगल गुल से एक दो फिर इसे बलट देंगे फिर तिसरे वाले को भी बुन लेंगे फिर इधर बलट दिये और यह जो फंदा बचा इसे हम इधर चड़ा दिये तो यह दो दो का फ्रेंट्स यह बनता है इस तरह से तो इसी तरह से यह जो फंदा है डिजैनर फंदा सो बनते जाता है तो मैं फ्रेंट्स थोड़ा और आपको बना कर दिखाती हूं देखे बनने पर यह इस टैप का लगता है थोड़ा समय से और आपको बना कर दिखाती हूं तो फ्रेंट्स देखिए यह इस टैप से लेज की तरह यह बनते जाता है तो मैं एक बार और आपको बना कर दिखा देती हूं इस तरह से फंदा हमें लेना है और सिंगर लूल को यह एक बन्दा हुएं दूसरा बन्दा यह दीसरा बन्दा और यह जोथा बन्दा फिर इस सिंगल वेल से सिंगल वेला जो उल है इससे हमें बन्दा है डबल धागे को इधर कर लेंगे और सिंगल से यह एक पंदा यह दूसरा पंदा धर पलट दिया है देना है फिर यह इससे भी बून लिये धर पलट दिये और यह यहां पर चड़ा देना है इससे नहीं बूनना है यह तीसरा भी बून देना है पर यह रहा गया था बस अब इसे यहां पर ले आएंगे तो देखिए इसी तरह से यह डिजाइनर पंदा बनता है और यह बनते चला जागा आप अगर इसे अपने किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे तो यह काफे खुशूरत लगता है इसमें आप एक उल्टा एक सीधा या दो उल्टे दो सीधे भी बॉर्डर आप बना सकते हैं चाहे सभी उल्टे उल्टे चाहे सभी सीधे सीधे बॉर्डर किसी भी तरह से आप बनाएंगे तो यह काफे खुशूरत लगगा तो यही है मेरा आज का वीडियो, अगर अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक सेर करेगा और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू